हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, सऊदी अरब ने अभी भी इंडिया, पाकिस्तान ऐसे करके 10 देशों पर फ्लाइट से पाबंदी लगाई हुई है और अभी यहां से वही लोग डायरेक्ट सऊदी अरब जा सकते हैं जो लोग सऊदी अरब से वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर छुट्टी पर आए हुए हैं। बाकी लोग वाया होकर सऊदी अरब जा रहे हैं। सऊदी हुकूमत ने एग्जिट री एंट्री यानी छुट्टी और इसके अलावा इकामा को फ्री में 30 नवंबर तक एक्सटेंड किया था, जिसकी तारीख भी अब नज़दीक आ रही है और आगे एक्सटेंड किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा ये भी कहना मुश्किल है। लेकिन क्योंकि अभी फ्लाइट से पाबंदी हटाई नहीं है तो एक्सटेंड किया जा सकता है। लेकिन एक सवाल ये भी है कि लगभग नब्बे से पंचानबे फीसदी लोग जो छुट्टी पर आए हुए थे वो जा चुके हैं वाया होकर, बहुत ही कम लोग बचे हुए हैं। तो अब देखते हैं कि फ्री में एग्जिट री एंट्री और इकामा एक्सटेंड सऊदी हुकूमत करती है या नहीं करती है। लेकिन इसी बीच एक और खबर आ चुकी है दोस्तों, एक और उम्मीद की किरण नजर आई है india saudiflight को लेकर। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने सऊदी अरब के विदेश मंत्री Faisal Bin Farhan से एक बार फिर बातचीत की है।
ये बातचीत कितनी कारगर साबित होती है, कितनी असरदार साबित होती है, ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन बातचीत करके एक बार फिर जो एक रस्म अदायगी होती है, यानी एक महीने के बाद या दो महीने के बाद कोई एक मीटिंग हो जाती है, कोई एक बातचीत हो जाती है, उसके बाद ट्विटर पर चिपका दिया जाता है कि फ़्लाइट को लेकर बातचीत हुई है, जल्द फ्लाइट शुरू करने के लिए आग्रह किया गया है, रिक्वेस्ट किया गया है। तो बहरहाल ये रस्म अदायगी हो चुकी है। लेकिन एक बात हमें और गौर करनी होगी दोस्तों, अगर हम सऊदी के रुख की बात करें, भारत की बात तो हम कर चुके हैं कि भारत ने रिक्वेस्ट किया, आग्रह किया, फ्लाइट को लेकर मीटिंग की, सब कुछ किया। लेकिन अगर हम सऊदी के रुख की बात करें तो इस मामले में सऊदी का रुख बहुत ही अड़ियल है। आपने देखा होगा कि सऊदी हुकूमत इस पर बहुत ही अड़ियल रुख अख्तियार किए हुए है। पता नहीं क्यों फ्लाइट को लेकर इस तरह का अड़ियल रवैया बना हुआ है, क्योंकि आज की तारीख में जब वैक्सीनेशन बड़े पैमाने पर हो रहा है, पीसीआर टेस्ट की व्यवस्था है, रैपिड पीसीआर टेस्ट की व्यवस्था है, होटल क्वारंटीन किया जा सकता है, उसके बाद भी फ्लाइटें बंद होना ये किसी के समझ में नहीं आता है। सऊदी हुकूमत को भी इस पर सकारात्मक कदम उठाने चाहिए और अब फ्लाइटें खोलनी चाहिए। अब देखते हैं दोस्तों आने वाले दिनों में क्या कुछ होता है। बहरहाल इस पर आगे कोई खबर होगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।